इंडिया गठबंधन की अगली बैठक से पहले Akhilesh Yadav ने Congress के समर्थन में बात कही है। 2024 लोकसभा चुनाव में बीजेपी को हराने के लिए Akhilesh Yadav Congress के समर्थन में आए हैं, जिससे लोकसभा चुनाव में बीजेपी को जोरदार झटका लग सकता है। तो क्या कहा है सपा प्रमुख ने, देखिए इस रिपोर्ट में।
पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव के बाद विपक्षी दलों ने इंडिया गठबंधन और समाजवादी पार्टी को लेकर तमाम बयान दिए थे। हालाँकि Akhilesh Yadav की ओर से तमाम अटकलों और कयासों पर जवाब दिया जा चुका है। इसी बीच Akhilesh Yadav के अलावा शिवपाल यादव ने भी पार्टी का रुख स्पष्ट कर दिया। बुधवार को सपा प्रमुख ने एक बार फिर इन मुद्दों पर जवाब दिया। Akhilesh Yadav ने कहा कि लोकसभा चुनाव में हम सब साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे। आपको बता दें कि एक निजी चैनल के कार्यक्रम में जब Akhilesh Yadav से Congress से जुड़ा सवाल पूछा गया तो उन्होंने जवाब दिया। उन्होंने कहा कि अगर मेरी बातचीत से लग रहा है कि आँख दिखा रहा हूँ तो ऐसा नहीं है, क्योंकि हम एक साथ मिलकर 2024 के लोकसभा चुनाव में मोदी को गद्दी से हटाएँगे। उन्होंने आगे कहा कि Congress को कोई आँख नहीं दिखा रहा है, Congress ने परिणाम देख लिया है, अब सबको साथ लेकर चलेगी। कमलनाथ के बयानों और Congress के साथ गठबंधन पर सपा प्रमुख ने कहा, अब बात इंडिया के गठबंधन की है, वो प्रदेश के चुनाव खत्म हो गए हैं, बात अब खत्म हो गई है। अब अगली लड़ाई क्या होगी और अगली चाल क्या होगी उस पर हम लोग विचार कर रहे हैं। Akhilesh Yadav ने आगे कहा कि जनता को एक जमाने में अच्छे दिन पसंद थे, लेकिन वो कथनी थी, वचन नहीं था। अगर बीजेपी का हम आकलन करेंगे तो अच्छे दिन केवल उनका नारा था, उनका वचन नहीं था। तो क्या अच्छे दिन आ गए? बीजेपी दूसरे का नारा और दूसरों की अच्छी चीजों को अपनाने में अच्छी और समझदार पार्टी है। बीजेपी की गारंटी महँगाई है, बेरोजगारी की गारंटी है और पेट्रोल डीजल की महँगाई की गारंटी है। हम 2024 में मिलकर बीजेपी को हराएँगे। आपको बता दें कि इंडिया गठबंधन की बैठक 19 दिसंबर को दिल्ली में होनी है, जिसके लिए इंडिया गठबंधन के सभी दलों ने सहमति जताई है। अब देखना होगा कि बैठक में क्या निर्णय लिया जाता है। db live ki report.